नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी ब्लाउज से नाप लेके Double Katori Blouse हम कैसे बनाएं। सबसे पहले हम इसको सिंपल ब्लाउज काटेंगे, फिर उसके बाद हम इसको कटोरी वाले में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप सिंपल ब्लाउज भी बना सकते हैं और कटोरी वाला भी बना सकते हैं। और देखिए कपड़ा है वो ऐसा है कि बॉर्डर वाला है, यहाँ पे छोटा बॉर्डर है तो इसको भी आप बाजू में लगा सकते हैं, और ये बड़ा वाला बॉर्डर है, यहाँ पे भी बाजू निकाल सकते हैं, लेकिन ये नीचे की साइड आएगा साड़ी में तो इसको हम बाजू पे लेंगे। और जिन लोगों को पसंद नहीं है चौड़ा बॉर्डर, वो यहाँ पे छोटा बॉर्डर भी बना सकता है। देखिए सबसे पहले हमें अस्तर की कटिंग करनी है। देखिए अस्तर को पहले हमें डबल करके रखना है इस तरीके से। अब देखिए जैसे हमारा ब्लाउज है, अब यहाँ पे इसकी जो चेस्ट है वो है सत्रह इंच, लंबाई है चौदह इंच, तो हमारे कपड़े की जो लंबाई है वो है साढ़े पंद्रह इंच। तो यहाँ पे देखिए सत्रह इंच पे एक निशान लगा लेंगे, उसके बाद तीन इंच लेंगे हम सिलाई के लिए कपड़ा अलग से। अब देखिए यहाँ पे हमें छोटा बड़ा करना है, आगे का पल्लर हमारा एक इंच बड़ा होना चाहिए। तो जो हमारा आगे का पल्लर है वो एक इंच बड़ा है। अब इसको हम ऐसे करके डबल करेंगे। अब यहाँ पे हम डीप गला बनाएंगे तो शोल्डर लेंगे हम साढ़े पाँच इंच, आरूमल लेंगे यहाँ पे साढ़े पाँच इंच, साढ़े पाँच इंच के आरूमल, क्योंकि चौंतीस चेस्ट है। अब यहाँ पे हमें ऐसे गोलाई, तो कितना है यहाँ पे आधा इंच की दूरी है, और ये खुली वाली साइड है, यहाँ पे हमने निशान लगाए हैं। गले की चौड़ाई हम यहाँ पे लेंगे दो इंच की, गले की लंबाई लेंगे सात इंच। तो पीछे का गला हम बड़ा बनाएंगे, डीप गला बनाएंगे। तो अभी हम इसको इस तरीके से ही सात इंच की दोनों साइड हमने लंबाई रखी है। तो यहाँ पे बंद वाली साइड है वो हमारा गला है। शोल्डर जुड़े हुए इनको हमें काटना है और पीछे का पल्ला निकालना है। जो छोटा है वो हमारा पीछे का है और जो एक इंच बड़ा है वो है आगे का। सबसे पहले हम यहाँ पे आधा इंच आगे का जो पल्लर है उसकी कटिंग करना है। अब यहाँ पे लगाएंगे हम तीरे का निशान, तीरे का निशान लगाएंगे हम यहाँ पे तेरह इंच पे, एक इंच हम यहाँ पे लेंगे।
अब हमें अपना जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालना है। तो चौंतीस का आधा साढ़े आठ इंच, साढ़े आठ इंच हमारा ये फिटिंग का कपड़ा है। तो साढ़े आठ इंच को हम तीन भागों में बांटेंगे। तो देखिए हम यहाँ पे तीन इंच का तीरा बनाएंगे। अब यहाँ पे हमें कितना मिला, साढ़े पाँच इंच। तो साढ़े पाँच इंच की कटोरी बनाएंगे। अगर हमारा यहाँ पे नौ इंच होता तो भी हम यहाँ पे तीन इंच का तीरा बनाते और छः इंच की कटोरी बनाते, क्योंकि अगर हमारा सीधा सीधा कपड़ा नहीं है फिटिंग का तो हम थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन हमारी कटोरी थोड़ी बड़ी होनी चाहिए। अब देखिए हमें एक अच्छा सा शेप देना है कटोरी का, इस तरीके से। अब यहाँ पे हमने जो तीरे का निशान लगाया है तो इस तरीके से आप तीरा वाला भी बना सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे कटोरी का निशान लगाया है तो आप यहाँ पे टक्स का निशान भी लगा सकते हैं, लेकिन डबल कटोरी की फिटिंग बहुत अच्छी आती है तो हम यहाँ पे कटोरी वाला ही बनाएंगे। अब ये कटोरी को देखिए हमें ऐसे करके बराबर करके एकदम बराबर बीच में से काटना है। अब देखिए जो हमारा ये ऊपर का पार्ट है इसको हमें ऐसे रखना है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा सिलाई के लिए आधा इंच कपड़ा लेंगे। अब देखिए नीचे की साइड हम बीच में एक इंच लेंगे। इस साइड हमने एक इंच लेने के बाद इस तरीके से हमें नीचे की साइड गोलाई में, नीचे की साइड हमें गोलाई में निशान लगाना है। बाकी हमने दोनों साइड आधा आधा इंच कपड़ा लिया है सिलाई के लिए। देखिए जो हमारी ऊपर वाली कटोरी है उसको आप इस तरीके से रख के देखें। ये देखिए थोड़ा सा ही हमने दोनों साइड सिलाई के लिए कपड़ा लिया है, एक इंच हमने नीचे की साइड लिया है और उसको हमने नीचे की साइड गोलाई में कटिंग कर लिया। अब हमें ये नीचे का जो पार्ट है उसको काटना है। अब देखिए हमारा कपड़ा ख़राब ना हो ज़्यादा, तो जो आरुमल का कपड़ा बचा हुआ है उसके ऊपर हम ये नीचे का जो पार्ट है उसको रखेंगे, इस तरीके से रखेंगे। अब यहाँ पे लिया हमने एक इंच, एक इंच लेंगे हम यहाँ पे। अब देखिए दोनों साइड हमने एक एक इंच लिया है प्लेट के लिए और आधा इंच लिया है हमने यहाँ पे, जो हमारा दोनों साइड सिलाई में जाएगा। अब हमें उसमें कुछ नहीं करना। अब जो हमारा ये कपड़ा है कटोरी का, इसको हम यूज करेंगे पट्टियों में। जैसे नीचे की साइड बॉर्डर है तो उसमें हम पट्टी लगा लेंगे।
तो यहाँ पे देखिए हमारी ये पट्टी बन गई। अब हमारा ये साड़ी का कपड़ा है, इसको करना है हमें डबल। कपड़े को हम अच्छे से रख लेंगे डबल करके। यहाँ पे रखेंगे हम अपना पीछे का पल्ला। अब देखिए पीछे का गला हम रखेंगे यहाँ पे नौ इंच का, इस तरीके से। तो हम निशान लगा के कटिंग कर लेंगे। पीछे की प्लेट हम इस तरीके से रख निशान लगाएंगे। अब देखिए जो भी हमारे कटोरी के पार्ट हैं उनको रखेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने ये पीछे का पल्ला रख लिया है और ये बगली का, ये हमारा नीचे का कटोरी का पार्ट है और ये नीचे का तीरा है। तो जो कटोरी का पार्ट है वो हम इस तरीके से निशान लगा देंगे। अब देखिए ये हमारा ऊपर का पार्ट है, तो ये गला है, यहाँ पे निशान लगा लेंगे। यहाँ से हमें जोड़ना है, तो इस तरीके से हम इसको जोड़ेंगे। तो जो हमारा ये हुक वाली पट्टी है, ये गोलाई है जो हमारा नीचे रहेगा, गोलाई नीचे की साइड रखनी है हमें। अब जो भी कुछ है वो मैं स्टिचिंग में आपको बताऊंगी कि ये नीचे की साइड है हुक वाली पट्टी जो चौड़ाई कम है, और यहाँ पे हमारा इस तरीके से जुड़ेगा। अब हमें बाजू की कटिंग करनी है। इसको जोड़ना कुछ ज़्यादा कठिन नहीं है, बहुत आसानी से जुड़ जाता है कटोरी, Double Katori Blouse, और इसकी फिटिंग भी बहुत अच्छी आती है। बस इसे थोड़ा हमें समझना है किस तरीके से हमें जोड़ना है। तो यहाँ पे देखिए इसकी जो चौड़ाई है बाजू के कपड़े की वो साढ़े चौदह इंच है। कपड़े को हम इस तरीके से डबल करेंगे। तो यहाँ पे हम बाजू की लंबाई रखेंगे, वो रखेंगे दस इंच, तो हमें ग्यारह इंच पे निशान लगाना है। और यहाँ पे लेंगे हम तीन इंच। तो देखिए यहाँ पे जुड़ा हुआ है एक साइड, तो इसको अलग कर लेंगे।
अब देखिए जो चौड़ाई कम है तो वो हमारे कटिंग के जो कपड़े बचे हुए हैं इनको जोड़ लेंगे यहाँ पे ऐसे करके इस तरीके से। तो चलिए अब मैं आपको कटोरी कैसे जोड़नी है वो बताती हूँ। अब देखिए यहाँ पे कितना आसान है इसको बनाना। जैसे मेरा ये निशान है तो देखिए सबसे पहले हम ऊपर वाला जो पार्ट है उसको जोड़ेंगे। देखिए जैसे ये गला है, यहाँ पे आपने देखा है गले की गोलाई है, इसको हमें ऐसे करके रखना है। अब हमें अस्तर के बराबर कटिंग करना है। अब देखिए इस तरीके से हमने कटिंग कर ली, ऊपर का पार्ट हो गया हमारा। और देखिए यहाँ पे सीधी पट्टी है ना, ये हुक वाली पट्टी है हमारी। अब देखिए आपको इस तरीके से जोड़ना है। देखिए यहाँ पे ऐसे जैसे ये छोटी पट्टी है और यहाँ पे चौड़ाई ज़्यादा है, तो जो ये छोटी पट्टी वो हमारी हुक वाली पट्टी है। तो इसको देखिए हमें कैसे जोड़ना है। ये जो नीचे की गोलाई है ये हमारा नीचे तीरा में जाएगा गोलाई, और जो ये सीधी पट्टी है ये हम ऊपर कटोरी में जोड़ेंगे। कटोरी को भी हमें इस तरीके से रखना है। देखिए तो अब हम नीचे की साइड से जो गोलाई है उसको हमें ऐसे करना है। यहाँ पे हमारा बराबर सीधा आना चाहिए, ये सीधी है। अब यहाँ पे हम एक इंच लेंगे। अब इसको देखिए हमें कम करते हुए उतारना है। एक कटोरी वाले ब्लाउज से भी अच्छी फिटिंग आती है इसमें। अब देखिए हमने प्लेट डाल ली। अब हमें क्या करना है, इसको ऐसे करना है बराबर, और बीच में भी एक कट लगा लेंगे इस तरीके से। अब देखिए जो हमारी ये प्लेट है उसके ऊपर हमें ऐसे रखना है और इसको ऐसे जोड़ना है। किसी भी पल्लर को हमें खींचना नहीं है, बस इसी के ऊपर हमें गोलाई में सिलाई लगानी है। और इसके ऊपर भी एक सिलाई लगा लेंगे। अगर आप नहीं लगाना चाहें तो ना लगाएं।
अब देखिए हमने यहाँ पे ऊपर भी सिलाई लगा ली, इससे क्या है अंदर का कपड़ा अच्छे से दब जाएगा। ये तो यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से कटोरी बन गई। अब इसी तरीके से हम अपनी दूसरी कटोरी को जोड़ेंगे। तो देखिए दूसरी कटोरी भी हमारी जुड़ गई है। अब हमें इसे बगली का तीरा जोड़ना है। तो देखिए यहाँ पे हमने बगली के तीरे पे भी सिलाई लगा ली है। अस्तर के बराबर हमें कटिंग करके रखना है। ये हमारा इस तरीके से आएगा। तो देखिए कटोरी को हमने इस तरीके से रखा। अब हमें जोड़ना है ऐसे करके, खींचना नहीं है हमें कटोरी को। अब देखिए मैंने ऊपर भी सिलाई लगा ली। तो यहाँ पे देखिए हमने ऊपर से भी सिलाई लगा ली। अब देखिए यहाँ पे अगर आप और ज़्यादा पफ बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप प्लेट को आधा इंच और सिलाई लगा लें इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे और ज़्यादा पफ आ गए हैं। अब हमें नीचे का तीरा जोड़ना है। तो देखिए नीचे के तीरे पे भी मैंने अंडरग्राउंड सिलाई लगा ली है। अस्तर के बराबर कटिंग करेंगे। अब हमें ऐसे करके रखना है और यहाँ पे हमें ऐसे जोड़ना है। अब देखिए नीचे का तीरा भी हमारा जुड़ गया है इस तरीके से। अब हमें इसी तरीके से अपना जो दूसरा वाला पार्ट है उसको भी ऐसे ही जोड़ना है। तो यहाँ पे देखिए आपने देखा होगा कितना आसान है। बस हमें ये ध्यान रखना है कि ये हमारा गला है और ये हुक वाली पट्टी है, जो चौड़ाई कम है तो यहाँ पे हुक वाली पट्टी है, बस फिर एकदम सिंपल है। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। कुछ सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए। जो भी कुछ आप सीखना चाहती हैं या पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपकी कमेंटों के ऊपर ही ये वीडियो बनाती हूँ। तो जो नए लोग हैं वो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे क्या आने वाली जो नई वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।